अस्सलाम friends, welcome to my YouTube channel. अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 69 स्टार्ट करती हूँ। आप वीडियो देखने के साथ साथ प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। तो अगर वीडियो अच्छी लग गई है तो लाइक और शेयर भी साथ ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पैकिंग कर ली तुम लोगों ने? सुनीम बेगम ने कमरे में दाल होते हुए कहा तो इम्तसाल, पलवशे और सिबगा ने सर उठाए उनको देखा और फिर बेड पर बिखरे कपड़ों और ज़मीन पर पड़े हुए खुले बैग्स को देखते हुए सर नफ़ी में हिलाया था। नहीं आंटी, हमें समझ नहीं आ रहा कि कितने और कौन से ड्रेसेस लेकर जाएं। जो ड्रेसेस हमने सेमली ट्विनिंग करने के लिए वो रख ली हैं, बाकी हमें समझ नहीं आ रहा। पलवशे ने उंगलियां आपस में उलझाते हुए जवाब दिया तो इन दोनों ने भी सर असबाब में हिलाए थे। पहले तो ये देख लो कि वहाँ का मौसम कैसा होगा, फिर उस मौसम के हिसाब से कपड़े निकालो जो हैं, फिर जो पसंद आए या अपने शोहरों से पूछकर वो रख लेना। कमरे में दाल होते हुए हलीमा बेगम के कहने पर समरीन बेगम ने उनके लिए उनकी तायीद की थी। हाँ ये ठीक है, और आप दोनों अपना सारा सामान लेकर मेरे रूम में आ जाए, मैं तब तक अपने लिए और ड्रेसेस देखती हूँ। सिबका ने बेड से उतरते हुए कहा तो उन दोनों ने सर असबाब मिलाया था। आराम से लड़की, गिरकर मेरे भाई का नुकसान ना कर देना। कमरे में दाल होती हुई बेराम शाह ने तेज़ी से बैठ जाते हुए सिबका शाह को देखकर कहा तो वो नाक सुगड़ते हुए वहां से निकले थे। अस्सलाम वालेकुम, यहाँ कोई कपड़ों की एग्जीबिशन हो रही है क्या? मोबाइल के साथ वॉलेट और चाबियां ड्रेसिंग टेबल पर रखते हुए बैक वक्त सबको सलाम करते हुए मुस्कुराकर पूछा तो समरीन बेगम ने मुस्कुराकर अपने बेटे को देखा, जबकि बेराम शाह की लो देते हुए नजरें खुद पर महसूस करते हुए इम्तिसाल के गाल गुलाबी पड़े थे। नहीं, बस बच्चियों को एक साथ जाने की खुशी बहुत है, इसी की तैयारी करनी है। तुम आगे हो तो फ्रेश होकर आ जाओ, मैं तब तक खाना लगाती हूँ। समरीन बेगम ने मुस्कुराकर जवाब देते हुए कदम बाहर के जाना बढ़ाए थे। फूफो, मैं हदायत के लिए लंच पैक कर दूँ, आप ड्राइवर के हाथ हॉस्पिटल भेज दीजिएगा। बेराम के सवाल का जवाब देते हुए बेड से उतरते हुए हलीमा बेगम का बाजू थामते हुए कदम बाहर के जाना बढ़ाते हुए कहा तो उन्होंने मुस्कुराकर सर असबात में हिलाया था। मैं फ्रेश होकर आता हूँ, तब तक ये दरवाज़ा बंद कर दें। कदम वॉशरूम के जाना बढ़ाते हुए कहा तो इम्तिसाल ने सर असबाब में हिलाते हुए आगे बढ़कर बेराम शाह के लिए टॉवल के साथ ही शलवार कमीज निकाल कर तेज़ी से उसके जाना बढ़ाते बढ़ाते पकड़ाए थे। बेराम शाह चावल लेकर बाहर आया तो वह तब तक उसके लिए चाय बना रहे थे, जिसे देखते हुए बेराम शाह के होंठों पर दिलकश मुस्कुराहट रह गई। आईने के सामने खड़े होते हुए टावल बाल में फेरते हुए इम्तिसाल को आंखों के इशारे से अपनी जानिब बढ़ाया तो वो दांत का किनारा दांत तले दबाते हुए छोटे छोटे कदम लेते हुए बेराम शाह के करीब आन खड़ी हुई। कैसा जा रहा है स्कूल? इम्तिसाल के कहने पर बेराम ने उसे स्कूल की जिम्मेदारी सौंप दी थी। आप सलवा, पलवशा और इम्तिसाल तीनों स्कूल के मामला देख रहे थे। बहुत अच्छा, हमने डिसाइड किया है कि स्कूल को थोड़ा वसी कर लें। स्कूल के बीच ग्राउंड वाली जगह पर इंटर की बच्चों के लिए एक इमारत बना दे और इंटर के बाद के लिए भी कुछ सोचें। इम्तिसाल के चेक कर कहने पर बेराम शाह ने टॉवल स्टैंड पर हैंग करते हुए इम्तिसाल को नरमी से बाजू में बढ़ते हुए कदम सोफे की जानिब बढ़ाए थे।
किसी हेल्प की ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, अगर मैं बिज़ी हुआ तो बिलाल से कह देना, वो कर देगा। सोफे पर बैठते हुए इम्तिसाल के चेहरे की तरफ में झुलती बालों की लट को अपनी शहादत की उंगली पर लपेटते हुए कहा तो इम्तिसाल ने सर असबाब में हिलाया था। और बिलाज लाला कब मनाएंगे सिबका को? बाहें बहराम शाह की गर्दन के गिर्द हाल करते हुए इस्तफसार किया तो बिलाज के जिक्र पर बहराम शाह के चेहरे के जाविये ऐसे बिगड़े जैसे मुंह में कड़वा जायका घुल गया हो। कुछ देर पहले उसकी हरकत याद आई तो बहराम ने तासुब से सर झटका था। रूठी रहने दो, ये खोता इंसान है ही इसी लायक, ज़रा जो इंसान सुधर जाए, बीवी नाराज रहेगी तो दिमाग ठिकाने पर आ जाएगा। बेराम शाह के मुंह बनाकर कहने पर इम्तिसाल ने गुरकुस को देखा था, जिस पर बेराम शाह ने अपने दोनों हाथ इम्तिसाल की कमर के गिर्द लपेटते उसे अपने मजीद करीब किया था। घुरो मत बीवी, मेरा पहले ही यह गम ख़त्म नहीं होता कि इन मेसने लोगों के लिए मेरी बीवी मुझे छोड़कर चले गए थे। होंठ इम्तिसाल खान के गाल पर सख्त करते हुए शिकवा के लहजे में कहा तो मेसने कहने पर इम्तिसाल नाबाब मुश्किल अपनी हंसी रोकी थी। वो उसे क्या बताती कि वो मेसने लोग भी उसे ऐसे ही अलकाबात से नवाजते हैं। चाय आप अभी फ्री हो ना हो ना तो चुपचाप चाय पिए, क्योंकि सब नीचे लंच के लिए वेट कर रहे हैं। बेराम शाह को अपने होंठों पर झुकता देखकर सराई से हथेली बेराम शाह के होंठों पर जमाते हाथ बढ़ाकर टेबल से चाय का कप उठाते हुए उसके जानब बढ़ाते हुए कहा तो बेराम शाह ने सताइशी अंदाज में आईब्रो झुकाकर इम्तिसाल खान को देखा था, जैसे आपके हैं, लेकिन थोड़ा सा फ्री होने के बाद। इम्तिसाल का चाय थामे हाथ की कलाई अपनी नर्फ गिफ्ट में लेते हुए शिद्दत पड़े उसके शिद्दत से उसके होंठों पर अपना लम्स छोड़ते हुए सरगोशी की तो इम्तिसाल ने साथी से आंखें मीचे थी। वो एहतजाज भी नहीं कर सकती थी। थोड़ी सी मजामत करती तो गर्म चाय उन दोनों पर से किसी पर से ज़रूर गिरती। बेराम शाह अपनी मनमानी पूरी करके पीछे हुआ तो इम्तिसाल खान के सुरख पड़ते हुए गुरकुस को देखा, जिस पर बेराम शाह ने आंख मीच करते हुए कप थाम गया। अपनी मेडिसिन रख ली है तुमने? लॉन्च में आती हुई हुलिया को देते हुए अकीदत ने पूछा तो वह सर असबाब में हिलाती हुई सलवा के करीब सोफे पर बैठी थी। मेरी तो सारी पैकिंग हो गई है, मगर जब तक हम वहाँ पहुँच नहीं जाते तब तक मैं कुछ ना कुछ फजूल समझ के निकालती रहूंगी और कुछ ना कुछ ज़रूरी समझ के रखती रहूंगी। इसी चक्कर में कहीं खुद ही ना रह जाना। सलवा की बात पर अकीदत ने जवाब दिया तो हुलिया ने अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए चेहरा हाथ में थामे मैगजीन पर झुकाया था। हाँ, मेरे शोर का बस चले तो यहीं छोड़ जाए, और वैसे भी जितने वो अब तक मुझे घूमने के ताने दे चुका है ना, उसके बाद बंदा तो मेरा ये है कि कमरे में ही कैद हो जाऊँ, छोटे से किचन में भी वही इंतजाम कर लूँ, वहाँ इस शख्स का क्या भरोसा, हवेली में चलने फिरने पर ताने देना शुरू कर दे। फ्राइज खाते हुए हाथ जला जला कर अपने छोटे दुख बताती हुई मर्दान खाने के जानिब बढ़ते हुए अरगमान खान को ठिठक कर रुकने पर मजबूर कर गए थे। रिस्क खाते हुए बंदा थोड़ी हया कर लेता है सलवा, शर्म तो नहीं आ रही ऐसे झूठ बोलते हुए? वो जो हमदर्दी समेटने के लिए इन दोनों के जन्म देख रही थी, हुलिया के तासर बड़े लहजे पर से घूर गई। तुम्हें क्या पता कि मुझ मासूम पर वो डायनासोर कितने जुल्म करता है। क्या था अगर मैं तुम लोगों के साथ चली गई? अब कोई ऐसा दिन नहीं है जिस दिन इसने मुझे इस बात का ताना ना दिया हो। सलवा शाह के ढिठाई से कहने पर अरगमान खान ने आईब्रो झुकाया था। अकीदत भाभी।
मर्दान खाने में कुछ मेहमान आए हैं, उनके लिए खाने का इंतजाम कर दे ज़रा जल्दी। अरमान खान की बारी आवाज़ पर फ्राइज सलवा के हलक में अटकी थी। हैरत की जाति से फटी आंखों से वह सामने देखती बामुश्किल फ्राइज निकलती पीछे को मुड़ी थी। मर्दान खाने की जानिब जाती हुई राहदारी की दीवार के साथ टेक लगाए खड़े अरमान खान को देखते हुए सलवा के चेहरे पर कई रंग गुजरे थे। कितने लोग हैं और जरगाम भी आया है क्या? अकीदत के पूछने पर अरमान ने नजर सलवा से हटाकर उसको देखा था। जी लाला वही हैं, उनसे मिलने ही दूसरे गांव से लोग आए हैं, गिनने तो नहीं है लेकिन आप आठ लोगों के लिए बना दें। अरमान के कहते ही अकीदत सर हिलाते हुए हुरिया और सलवा को किचन में आने का कहते हुए किचन के जाना पड़े थे। मेहमानों से फ्री हो तो सलवा के दुख सुन लेना, उसे तुमसे बहुत से गिले शिकवे हैं। हुलिया के मुस्कुरा कर कहने पर अरमान खान ने सर को हम दिया था, जबकि सलमा ने मुठ्ठियां बीचते हुए घुड़कर किचन की जानिब जाती हुई हुलिया को देखा था। उससे पहले कि वो वहां से उठकर फरार होती, अरमान खान उसके सर पर आन खड़ा हुआ था। दिन रात ताने देता हूँ मैं, डायनासोर हूँ, जुल्म करता हूँ। सोफा पर बैठी हुई सलवा शाह की कलाई को आहनी गिरफ्त में लेते हुए झटका देकर अपने राय रूबरू खड़ा किया तो सलवा शाह ने मैकेनिकी के अंदाज में सर नफी में हिलाया था। नहीं तो वो तो मैं अरमान खान के चेहरे के बिगड़े तासरा देखते हुए घबरा कर कहती वो एकदम से झुकती अपनी कलाई थामे अरमान खान के हाथ की पुश्त पर दांत गाड़ चुके थे। यह सब इतना गैर मुतवक्को था कि वह चीज सब करता हुआ झटके से हाथ छोड़ता हुआ पीछे हुआ था, जिसका फायदा उठाते हुए सलवा शाह तीर की तेजी से किचन की जानिब भागे थे। सलवा की बच्ची, छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। अरमान खान के चला के कहने पर सलवा ने उनका किनारा दांत तले दबाते हुए किचन के दरवाजे से सर बाहर निकालते हुए मासूमियत से आंखें पटपटा कर उसे देते हुए पलट गई तो सलवा शाह की इस हरकत पर अरमान खान के दिल ने बीट मिस की थी। अनाबी होंठों का मुस्कुराहट छूट कर गुजरी थी तो अरमान खान सर झटकते हुए वहां से निकलता चला गया था। अगर ये तुम स्काई ब्लू ड्रेस के साथ पहनोगी तो तुम्हें अच्छा लगेगा। भारी आवाज़ पर सिबका ने गर्दन तिरछी करके अपने पीछे खड़े हुए Bilaj Shah को देखा था, जो आंखों में नमी लिए हुए जो आंखों में नरमी लिए हुए हाथ सिबका के जाना बढ़ाई खड़ा था। वो हवेली के बैक साइड पर बने हुए ग्रीन हाउस के जुल्फा बैठी लैपटॉप पर तेज से उंगलियां चलाती हुई अपनी पुश्त पर उभरती हुई भारी आवाज़ पर चौंके थे। गर्दन तिरछी करके देखा तो Bilaj Shah को अपने जानब हाथ बढ़ाए खड़ा पाया था। Bilaj Shah की नरम गरम नजरों की तपश पर बिना कुछ कहे वो चेहरा मोड़ चुके थे, जबकि Bilaj Shah छोटे कदम लेता हुआ सामने आते हुए सिबका के करीब जगह बनाकर बैठा था। उससे पहले कि वो उठकर जाती, Bilaj Shah उसका हाथ मजबूती से थामता हुआ रोक चुका था। नाराज होना तुम्हारा हक है, मगर इस हक में तुम मुझे मेरे हकूक इस्तेमाल करने से नहीं रोक सकते। नजरें सिबका के चेहरे पर टकाए नरम मगर बहुत ही कुछ बावर करवाते हुए अंदाज में कहते सिबका का हाथ नरमी से दबाते हुए छोड़ चुका था। मैं जानता हूँ मेरी गलती है, हर वो बात जिससे तुम्हें तकलीफ हुई है मैं माफ़ी मांगता हूँ, ना सिर्फ वो बातें जो हुई हैं बल्कि उनके लिए भी जो माजी में हुई। मैं हमेशा से जानता हूँ कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो, हमेशा से, या इसी दिन से जब तुम पहली दफ़ा हवेली में आए थे, या शायद इसी लम्हे से जब तुम्हें गिरने से बचाते हुए वक्त तुम्हारी आंखों में उतरती हुई चमक को देखा था। मुझे तुम हमेशा ज़िद्दी लगी थी, तुम्हारी मोहब्बत को मैं ज़िद और बेवकूफ़ी समझता रहा।
और तुम इस राज से भी वाकिफ़ थी कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ और ये फिर ये तुम्हारा कहना कि मैं मोहब्बत नहीं, जैसे मोहब्बत नहीं, सिर्फ ज़िद और पछतावा है। मुझे तुम्हारी ये बातें मुझे तैश दिलाती थी और जिस वक्त तुम्हें पीछे हटाता ना देखा तो तुम्हारे लफ्ज़ों से रोकना चाहा। इस बात से भी वाकिफ़ था कि तुम हुरिया के डर की वजह से मुझ पर नज़र रखी हुई हो कि मैं उस तक पहुँच ना जाऊँ। मैं उसे सिर्फ माफ़ी मांगना चाहता था, उसे अपने रवैये की वजह बताना चाहता था। मैं कहीं ना कहीं उन सब के बाद भी मैं चाहता था कि वो मुझे अपना ले, वो मेरी हो जाए। नज़र सामने फाउंटेन से होते हुए अपने स्याह जूतों पर आन रुके थे, जबकि सिबगा शाह सांस रोके हुए नज़रें Bilaj Shah के घुटने पर टिके हुए हाथ पर ढकाए उसकी बोलने की मुंतज़िर थे। मैं उसे आज से बचाना चाहता था, नहीं चाहता था कि उसे मज़ीद कोई तकलीफ हो। डर था कि आज उसे दुश्मनी की नज़र ना कर दे। तुम पर यही जाहिर करवाया कि मुझे तकलीफ देने के लिए जा रहा हूँ और फिर उसका डर। लेकिन शादी के बाद सब बदल गया। वो खुश थी और मैं उसकी खुशी में खुश हो गया, लेकिन तुमसे मोहब्बत ना कर सका। क्यों करता, कैसे करता? ये बा, बात फांस की तरह गले में अटकी थी कि ये लड़की मेरे हर रूप से वाकिफ़ है। मैं कभी समझ नहीं पाया कि तुम मुझसे क्यों मोहब्बत कर सकती हो, ये जानते हुए भी कि मैंने तुम्हारे दोस्त अपनी मोहब्बत को गुस्से की नज़र करना चाहा था, फिर क्यों? लेकिन सब बातों को फरमोश करते हुए मेरा दिल मुझे दगा देने लगा था। संजीदा लहजे में कहता वो अपनी जगह से उठा था। हाथ में थामे हुए सिल्वर झुमकों को सिबगा के करीब रखते हुए नजरें उसकी खामोश चेहरे पर टकाए थे। मैं बच्चे की कहने पर गार्डन तुम्हारे लिए आया था। उसने कहा था कि मेरी वाइफ ने बुलाया है। मैं तुमसे बात भी करना चाहता था, लेकिन वहाँ हुरिया को देखकर मैं शॉक्ड हो गया। उससे भी ज़्यादा इसका पैनिक होना मुझे जिंदा ज़मीन में गड़ गया था। वो सिचुएशन ही ऐसी थी कि वह वहाँ पर तहकीक करने बैठ जाता। मुझे लगा शायद तुम उन बीच वो लम्हे के लिए रुका था। ने कहा है मुझे इस बात से तकलीफ हुई थी, लेकिन बाद में मुझे एहसास हो गया कि ये इन लोगों की हरकत है। लेकिन मैंने ये बात तुम पर वाज़ेह नहीं की। इस दिन के बाद से वैसा ही रवैया रखा, शायद तुम तंग आकर छोड़ दो, लेकिन फिर मैं हार गया। एक लम्हे का खेल था और Bilaj Shah का दिल शिकस्त खा गया था। मैं नफ्स के हाथों पर तुम्हें तकलीफ देने की गर्ज़ से तुम्हारे करीब नहीं आया था। यह दिल बेखुद हुआ था। दिल के मुकाम पर उंगली रखते हुए आखिरी बात कहते उसने गहरी सांस भरी थी कि जैसे सीने पर पड़ा हुआ बोझ उतर गया हो। लेकिन मैं उस दिन के लिए भी सॉरी करता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपनी नाराज़गी ख़त्म करने का इजहार इन्हें पहन कर कर देना। स्याह गहरी आंखें सिबगा के चेहरे से हटाते हुए झुमकों पर डाली थी। कुछ लम्हे वो खामोशी से सिबगा के कुछ बोलने का इंतजार करता रहा, मगर जब वो होंठ खामोश रही और सर भी झुका गई तो Bilaj Shah होंठ भींचते हुए वहां से चला गया था। सिबगा ने गर्दन तिरछी करते हुए दूर जाते हुए Bilaj Shah की चोरी पुश्त को देखा था। नजरें मोड़कर झुमकों को देखा था। ये इस सदी का मुज़ा है कि Bilaj Shah सरियल इंसान सॉरी और रिक्वेस्ट एक साथ एक ही बंदे से कर गया है। होंठों पर मुस्कुराहट सजाए सरगोशी नुमा लहजे में कहते सिबगा ने झुमकों को मुट्ठी में सिमटा था।